नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूँ। इसके पहले मैंने ऑब्जेक्टिव टाइप के दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड किए हैं, जैसे चैप्टर इंट्रोडक्शन टू metrology है और उसके बाद का स्टैंडर्ड चैप्टर है। आज के वीडियो में देखना है limit एंड Fits के ऊपर के एमसीक्यूज़। अगर ये चैप्टर आपको कंसेप्चुअली समझ में लेना है तो इसके पहले जो मेरे थ्योरेटिकल वीडियोज़ है, ज़्यादा टाइम बड़े टाइम के नहीं है, वो जो पाँच मिनट और सात मिनट के अंदर की वीडियोज़ है, वो आप देख लीजिए, ताकि आपको ये रट्टा मारने जैसी चीज़ नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, इसके पूरे कंसेप्ट ही समझ के लेने पड़ेंगे तो ही आपको ये चैप्टर के ऊपर एमसीक्यूज आएंगे। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे आप यहाँ पे पहले देख रहे हो कि पहला एमसीक्यू है कि maximum deviation in size of shaft and hole is known as. Maximum deviation क्या होता है आपको पता होना चाहिए पहले कि कैसा है कि पहले यहाँ पे लिखा है tolerance लिखा है, फिर यहाँ पे लिखता है फंडामेंटल डेविएशन, यहाँ पे लिखा है क्लियरेंस, यहाँ पे लिखा है इंटरफेरेंस। तो मैं क्या कर लेता हूँ, पहले आपको फंडामेंटल डेविएशन क्या होता है वो बता देता हूँ। कंसिडर करिए आपका ये होल है, ये होल का अपर limit है, ये लोअर limit है, फिर यहाँ से एक ज़ीरो लाइन पास होता है, ठीक है। ज़ीरो लाइन इसको आप बेसिक साइज भी बोलते हो। अभी फंडामेंटल डेविएशन का डेफिनेशन क्या है कि विच अभी यहाँ पे ये जो है आपका ज़ीरो लाइन से लेके ये लोअर limit तक जो है इसको क्या कहते हैं, एलडी कहते हैं, मतलब लोअर डेविएशन। और अपर limit तक इसको यहाँ को क्या कहते हैं, अपर डेविएशन कहते हैं। तो ज़ीरो लाइन के जो नज़दीक रहेगा उसको क्या कहते हैं, फंडामेंटल डेविएशन कहते हैं। तो अभी यहाँ पे ज़ीरो लाइन के नज़दीक कौन सा डेविएशन है, लोअर डेविएशन है। तो आपका होल के लिए, होल के लिए आपका फंडामेंटल डेविएशन क्या हो गया, आपका एलडी हो गया, मतलब लोअर डेविएशन हो गया। वैसे शाफ्ट के लिए क्या होता है, कंसिडर करिए ये शाफ्ट है, ये शाफ्ट का लोअर limit, ये अपर limit, और जीरो लाइन कहाँ से, यहाँ से पास होती है। तो आपका अपर डेविएशन क्या है, आपके शाफ्ट के लिए नज़दीक है। तो शाफ्ट के लिए क्या है, शाफ्ट के लिए फंडामेंटल डेविएशन क्या है उसका यूडी, मतलब अपर डेविएशन उसका क्या है, फंडामेंटल डेविएशन है। तो उन्होंने क्वेश्चन क्या किया, maximum deviation in size of shaft and hole, तो इसका तो कुछ रिलेशन नहीं, तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। फिर क्लियरेंस क्या होता है कि क्लियरेंस कंसिडर करिए, मेरा एक ये होल है, ये होल का लोअर limit है, ऊपर वाला अपर limit है। तो अभी मैं असेंबली कर रहा हूँ, ये दोनों शाफ्ट और होल की असेंबली कर रहा हूँ। तो इस इन दोनों के बीच में असेंबली टाइम मतलब क्या होता है, अगर उसमें कुछ गैप रहता है तो उसको आप क्लियरेंस कहते हो, लेकिन अगर शाफ्ट होल से बड़ा है तो उसको क्या कहते हैं, इंटरफेरेंस कहते हैं। तो ये तो दोनों भी आंसर नहीं है, तो आपका आंसर क्या है, tolerance है। tolerance क्या है कि एग्जैक्ट पार्ट आप कोई भी पार्ट मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते हो, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, कंसिडर करिए ये आपका एक शाफ्ट है फिफ्टी एम एम डायमीटर का, तो कोई भी ऑपरेटर एग्जैक्ट नहीं कर सकता, तो उसको क्या करना पड़ता है, एक अपर limit देना पड़ता है और एक लोअर limit देना पड़ता है। कि मैंने उसको ऐसे कहा कि एक तो मुझे जॉब 50.1 बना, नहीं तो 49.9 के बीच में मुझे जॉब चाहिए। तो ये ये जो मैक्सिमम और मिनिमम दिया है इसको क्या कहते हैं, tolerance कहते हैं, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। फिर उसके बाद है plug gauges are use to, प्लग गेजेस आपको गेजेस के ऊपर भी एक वीडियो है, मैंने एक डिटेल में पूरे गेजेस दिखाए, एक्चुअल में जो गेजेस यूज़ होते हैं वो भी दिखाया मैंने। तो प्लग गेज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक डायग्राम कंसिडर कर लो यहाँ पे कि एक एक प्लेट है, एक प्लेट के अंदर मैंने क्या किया है, यहाँ पे होल बनाया है। तो इसके लिए मुझे दो गेजेस लगेंगे, एक गो गेज लगेगा, ठीक है, ये गो गेज है मेरा, इसको पकड़ने के लिए यहाँ पे हैंडल है, और दूसरा एक है वो नोगो है। नोगो का ये जो साइज़ है ये थोड़ा कम होएगा क्योंकि वो अंदर जाता ही नहीं है। तो ये गो है मेरा। तो अभी क्या होगा, मैं जब गो अंदर एंटर करूँगा तो ये क्या होगा, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक अंदर जाएगा ऐसे, ठीक है, यहाँ से ऐसे वो अंदर जाएगा। और क्या चेक करेगा वो, इसका डायमीटर ओके है क्या, ठीक है, डायमीटर ओके है क्या, और उसके साथ उसका फॉर्म चेक करेगा। फॉर्म मतलब क्या, ये जो होल है वो ऐसे स्ट्रेट है क्या ऐसे टेढ़ा है, वो चेक करेगा वो गो गेज। लेकिन नोगो क्या करेगा, नोगो खाली उसका नोगो अंदर नहीं जाएगा, वो नोगो क्या करेगा, खाली उसका डायमीटर ही चेक करेगा, ठीक है। अभी देखते हैं, ये तो उसका पहला कंसेप्ट हो गया। तो अभी एक एक उसके ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। Measure the diameter of the work piece, ठीक है, उसका डायमीटर मेजर करने के लिए होता है, ठीक है। उसके बाद measure the diameter of holes in the work piece, ठीक है। फिर उसके बाद है check the diameter of the holes in the work piece, check the length of the hole in the work piece. अभी इसमें देख लिया कि चारों भी जो ऑप्शन है वो देख लिए हैं, लेकिन उसमें से सही आंसर कौन सा है वो देखना है। Measure the diameter of the work piece, खाली अपना डायमीटर मेजर करना आप, अपना ऑब्जेक्टिव है क्या, नहीं, उसके साथ उसका जो फॉर्म है मतलब वो स्ट्रेट है कि नहीं वो भी है, तो ये आंसर नहीं हो सकता है। फिर उसके बाद measure the diameter of hole in the work piece, उसका डायमीटर मेजर करना है होल का, वो भी नहीं हो सकता है क्योंकि खाली डायमीटर मेजर नहीं करना है। उसके बाद check the length of the hole in the work piece, ये तो ऑब्जेक्टिव हो ही नहीं सकता, अपने को लेंथ नहीं चेक करना है। प्लग गेज से यूजुअली डायमीटर और उसका फॉर्म दोनों भी चेक करते हैं, तो इसके लिए क्या एक, एक जो है check the diameter of the holes in the work piece, ये मेजर वर्ड है यहाँ पे। मेजर मतलब क्या, कुछ तो आपको क्या मिलेगी यहाँ पे, वैल्यू मिलेगी। और यहाँ पे वर्ड क्या है, चेक है। चेक मतलब क्या, वो खाली बताएगा कि आपका होल ओके है या नॉट ओके है, ठीक। तो आपका आंसर क्या रहेगा, ये सी आपका आंसर है। थोड़ा सा वर्डिंग का डिफरेंस है, बच्चे बहुत सारे कंफ्यूज हो सकते हैं इस क्वेश्चन में। उसके बाद pick out the wrong statement about Taylor's Taylor's principle of gauging, कि टेलर्स प्रिंसिपल का जो मेन डायग्राम है और उसका आ, आपको वो पता होना चाहिए पहले कि टेलर्स प्रिंसिपल है क्या। तो रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना है अपने को। तो go gauges should be full form gauge, बराबर है कि गो गेज है जो है आपका गो गेज क्या करता है, खाली आपका डायमीटर नहीं चेक करता है, उसके बाद आपका जो होल का स्ट्रेटनेस है वो भी चेक करता है। तो ये बराबर है, अपने को क्या करना है, रॉन्ग ढूंढना है, तो ये बराबर है। Go gauge should be check all the related dimension simultaneously, ठीक है। फिर it is sufficient to use go gauge on the width and length of component, ठीक है।
विड्थ एंड लेंथ बराबर, ये बराबर है, लेंथ एंड विड्थ दोनों भी होता है। Not go gauges should check only one dimension at a time, ठीक है, ये बराबर है कि नॉट गो नो गो जो गेज है वो क्या करता है, खाली आपका एक ही डायमेंशन चेक करता है, वो होता है आपका डायमीटर, जैसे मैंने पहले भी बताया। फिर अभी ये जो बी है, go gauge should check all the related dimension simultaneously, all related dimension नहीं करता है, वो क्या करता है एक डायमेंशन के साथ, अभी जैसे यहाँ पे एग्जांपल है कि वो क्या कर रहा है, आपका जो होल है, होल का डायमीटर चेक कर रहा है, फिर उसका फॉर्म चेक कर रहा है, पूरे डायमेंशन वो नहीं चेक कर रहा है, मतलब उसका लेंथ बराबर है क्या वो नहीं चेक कर रहा है, ठीक है। तो आपका रॉन्ग, आपका रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, ये बी वाला है, मतलब ये आपका क्या है, आपका आंसर है। आपका कंसेप्ट क्लियर होता है तो फिर ये इसमें समझने में कुछ इशू नहीं आता है। The term allowance in limit and fits is refer to, ये जो अलाउंस है limit एंड Fits में, इसमें क्या क्या है अलाउंस, जब दो पार्ट्स आप असेंबल करते हो तो असेंबली के टाइम आप क्या करते हो, उसमें कुछ तो गैप छोड़ते हो पर्पसफुली, उसको क्या कहते हैं, अलाउंस कहते हैं। तो अभी उसका जो है minimum clearance between shaft and hole, तो इसके लिए मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे एक डायग्राम बना लेता हूँ। ये होल है, ये होल का अपर limit, ये लोअर limit. फिर उसके बाद मैं क्या करता इंक चेंज करके आपको दूसरा पार्ट शाफ्ट निकाल के बताता हूँ। यहाँ पे मैंने शाफ्ट निकाला, शाफ्ट का ये लोअर limit है, ये ऊपर वाला अपर limit है। तब ये दोनों में ये जो मैंने पर्पसफुली गैप रखा है, इसका लोअर limit और इसके अपर limit में, इसको क्या कह सकता हूँ मैं, अलाउंस कह सकता हूँ। ये अलाउंस आपका पॉजिटिव भी होता है कभी-कभी और कभी-कभी निगेटिव भी होता है। निगेटिव कब रहेगा, जब आपका शाफ्ट होल से बड़ा रहेगा तो वो आपका अलाउंस निगेटिव होता है। तो इसमें क्या क्या दिया है, minimum clearance between shaft and hole, उसको आप क्या कहते हैं, अलाउंस नहीं, ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। फिर उसके बाद है maximum clearance between shaft and hole, ये भी नहीं हो सकता है। फिर उसके बाद सी है difference of tolerance of hole and shaft, मैंने जैसे ही बताया कि ये जो tolerance है आपका, ये tolerance जोन है होल का और ये है शाफ्ट का, तो ये आंसर है आपका, the difference between tolerance of hole and shaft, ये आपका आंसर है। Difference between maximum size and minimum size of hole, ऐसे नहीं है, खाली होल के लिए नहीं रहता है कि मैक्सिमम साइज और मिनिमम साइज में जो रहेगा उसको अलाउंस, ऐसे नहीं कहते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है आपका रॉन्ग, तो आपका सही आंसर क्या है, difference of tolerance of hole and shaft. फिर नेक्स्ट है इन सिलेक्टिव असेंबली। अभी कैसा है कि आपको पहले बात पता होना चाहिए कि सिलेक्टिव असेंबली क्या होती है। जब कोई भी प्रोडक्ट की आपको क्या करना है कि उसकी प्राइस कम करना है, तो प्राइस कम करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, उसका आ, उसको उसका tolerance जोन बढ़ाना बढ़ाना पड़ता है। अगर लेकिन आप tolerance जोन बढ़ाते हो तो आपका प्रोडक्ट का क्वालिटी अच्छा नहीं आता है। तो मैं क्या करता हूँ, उसका जो असेंबली के टाइम कंसिडर करिए, मेरा असेंबली के टाइम मेरा पॉइंट वन टू का दोनों में अलाउंस है, तो मेरे को अलाउंस भी मेंटेन करना है और उसकी कॉस्ट भी कम करना है। तो मैं क्या करूँगा, एक थोड़ा सा tolerance बढ़ा के tolerance बढ़ा के क्या करूँगा, पार्ट मैन्युफैक्चर करूँगा, होल भी मैन्युफैक्चर करूँगा और शाफ्ट भी मैन्युफैक्चर करूँगा। फिर होल और शाफ्ट दोनों भी मैन्युफैक्चर करने के बाद कंसिडर करिए मैं यहाँ पे तीन बिन रखता हूँ, मतलब तीन पॉट रखता हूँ जहाँ पे मैंने जो होल बनाए हैं वो मैं क्या कर दूंगा, उसके साइज़ के हिसाब से सेग्रीगेट करके यहाँ पे रख दूंगा, यहाँ पे रख दूंगा और यहाँ पे रख दूंगा। सेम शाफ्ट के भी तीन सेग्रीगेशन कर दूंगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, उसके साइज़ के हिसाब से। फिर ये ये ऐसी असेंबली करूँगा कि दोनों भी इसमें क्या होना चाहिए, point one two, point one two का मुझको अलाउंस मिलना चाहिए। तो पर क्या हुआ, मेरी असेंबली को कुछ प्रॉब्लम नहीं आया, लेकिन मैंने जब tolerance बढ़ाया तो मेरी प्रोडक्ट की कॉस्ट क्या हो गई, कम हो गई। तो ये सिलेक्टिव असेंबली का कंसेप्ट है। तो इसमें देखते हैं पहला उन्होंने ऑप्शन क्या दिया है, parts in assembly can be replaced by similar parts without any further alteration, ये तो नहीं हो सकता है। The parts of any one type are classified into several groups according to size, ये बराबर है। All the parts are always interchangeable, ऐसे नहीं हो सकता है आप इसका असेंबली इसका असेंबली इसी के साथ करोगे, ये पार्ट इसके साथ, तो ये आपका जो पॉइंट वन टू का अलाउंस है वो मेंटेन नहीं होगा। फिर उसके बाद size of one of the component is measured, ऐसे नहीं होता है, आपका बी उसका आपका आंसर है। ठीक है, आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके बोल सकते हो। Thank you.